StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
आत्मनिर्भरता किसी भी देश की शक्ति का एक महत्वपूर्ण पिलर होता है। डिफेंस इंडिजनाइजेशन, रक्षा क्षेत्र में जो आत्मनिर्भरता है उसकी तरफ भारत ने पिछले कुछ समय में काफी बेहतर प्रयास किए हैं। हमारे पास कुछ अचीवमेंट्स भी हैं। यहां से Prelims और मेंस दोनों में आपके लिए क्वेश्चन बनता है। आज हमें project 15B की बात करनी है स्पेसिफिकली, जो बात करता है ब्रेवो क्लास डेस्ट्रॉयर्स की। इसको शुरुआत करने से पहले मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहूंगा कि डिफेंस इंडिजनाइजेशन के इनमें से कौन से बेनिफिट नहीं है, और आपको स्टेटमेंट दे दी जाए फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व सेव करना mean saving foreign exchange reserve, second statement है improving regional status, third statement creating jobs in country, and fourth statement saving और सिक्योरिंग मैरीटाइम इंटरेस्ट्स। बताइए इनमें से कौन सा स्टेटमेंट नहीं है एक बेनिफिट डिफेंस इंडिजनाइजेशन का। ऑप्शंस आप खुद बना सकते हैं, means only one, only two, one and two, one and three, none of these आपकी श्रद्धा है। कमेंट्स में बताइए। देखिए आंसर है कि ये सभी बेनिफिट हैं, means all of them are benefit of defence indigenisation. Clear है बात? चलिए बात करते हैं project 15B की। यहां पर इंडिया 4 destroyer ships बना रहा है। डिटेल में जाने से पहले आपके लिए एक information, foundation batch live class batch number 2 start हो रहा है 15 जुलाई से 8 AM टाइम है। कुछ स्टूडेंट्स पिछले वाले Batch में यानी कि Batch 1 में एडमिशन नहीं ले पाए थे, अमेजिंग रेस्पॉन्स रहा, तो आप एडमिशन ले सकते हैं। अभी आप study I Q dot com पर जाएंगे तो आपको वहां पर फीस हो रही होगी 25,500। आप त्यागी लाइव कोड यूज करेंगे तो एटीन ट्रिपल नाइन में आपको वो कोर्स अवेल हो जाएगा। देखिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी के कारण अगर आप कंपेयर करेंगे तो आप देखिए यहाँ पर 900 प्लस आवर्स में आपको कॉम्प्रिहेंसिव कवरेज मिल रही है, यानी कि जीएस का कोई पोर्शन छूटेगा नहीं, Prelims हो या मेंस हो। Current Affairs प्रोग्राम है। दिक्कत कहाँ आती है कि स्टूडेंट्स कोचिंग कर लेते हैं, but when it comes to assessing कि कहाँ स्टैंड कर रहे हैं, वहां पर गैप रह जाता है, और इसी वजह से इसमें Prelims Test Series भी एडेड है। इसके बाद मेन जो गेम है आपके सिलेक्शन का वो डिसाइड होगा मेंस से। 1750 मार्क्स का मेंस है, उसको अपने फेवर में कर लिया तो इंटरव्यू में above average marks, although I wish कि आपके सुपर मार्क्स हो, प्रिपरेशन करेंगे उसकी यहां पर भी, लेकिन अगर अबव एवरेज मार्क्स भी हैं तो भी आप अंडर 50 रैंक ला सकते हैं। ऐसे पिछले कई एग्जाम्पल्स हुए हैं, ऑल्दो ये फैक्टर वेरी करता है, यानी कि मेंस जो है answer writing is the key. Clear बात ये है, हर एक क्लास में आंसर राइटिंग पर विशेष फोकस है यहाँ पर, प्लस डेडिकेटेड मेंटर्स की टीम है जो आपको रेगुलर फीडबैक्स देने के लिए यहाँ पर है, तो you can join in. shashanktyagi for you, आप मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं इंस्टा, टेलीग्राम, ट्विटर पर। वीडियो से जुड़े अपडेट्स आते रहते हैं, एमसीक्यूज आते रहते हैं। कभी आपको कोई डाउट हुआ तो शूट मी अ मैसेज there.
project 15B, बी से मतलब है ब्रावो क्लास, और इसमें विशाखापट्टनम क्लास के डेस्ट्रॉयर्स बनाए जा रहे हैं। टोटल 4 शिप्स हैं। क्लियर बात। इससे पहले जो क्लास थी वो कोलकाता क्लास थी। याद रखने का तरीका केवी, यानी कि अगर पूछें कि भाई Kolkata class is the upgraded destroyer और Visakhapatnam is the upgraded destroyer, तो आप जानेंगे कि Visakhapatnam is the upgraded one. तो केवी तो याद रख सकते हैं, केंद्र विद्यालय ऐसा कुछ करके, तो वी बाद में आया, तो यानी कि पहले कोलकाता क्लास आई उसके बाद विशाखापट्टनम क्लास आई। क्लियर है बात। विशाखापट्टनम नाम क्यों रखा? क्योंकि इसमें जो 4 शिप्स हैं उसमें जो पहला शिप जो कमीशन हो गया indian navy में दिसंबर 2021 में, उसका नाम विशाखापट्टनम है। क्लियर है बात। डिजाइन इसको किया है खुद नेवी ने, जैसे नेवी का डायरेक्टरेट ऑफ नेवल डिजाइन है, वहां से डिजाइन किया गया और बिल्ड किया है एमडीएल ने, मझगांव डॉक लिमिटेड ने। अब इस इमेज के थ्रू जानते हैं इस डेस्ट्रॉयर को। Credit for this image goes to Defence Decode. देखिए नेवल शिप का जो फ्रंट पार्ट है इसको हम कहते हैं बो, बी ओ डब्ल्यू, और जो रियर पार्ट है जहां पर वो आपको हेलीकॉप्टर शो रहा है उसको हम कहते हैं एफ ए एफ टी। ये हल है और यहां पर लगा हुआ है B E L, Hamsa N G sonar. B L मतलब भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड, उसने इसको बनाया है और डीआरडीओ ने इसको डिजाइन किया था। सोनार का काम है, मान लीजिए यहां से एक सबमरीन होकर जा रही है, कोई टॉर्पीडो आपकी तरफ आ रही है या यहां पर कुछ ऑब्स्ट्रक्शन है, तो बेसिकली डिटेक्ट हो जाए और आप कुछ काउंटर प्लान कर लें या डायरेक्शन को चेंज कर लें, तो इस वजह से सोनार यहां पर महत्वपूर्ण होता है। यहां पर 76 mm की गन लगी हुई है, ओटो मेलारा, तो ये बेसिकली इटालियन ओरिजिन की है। इससे पहले प्लान था कि हम यूएस बेस्ड गन लगाएंगे, लेकिन फिर ये वाला फाइनली फाइनलाइज हुआ था। यहां पर आपकी 16 ब्रह्मोस मिसाइल भी रखी गई है, ध्यान रखिएगा ब्रह्मोस मिसाइल। और यहां पर 16 L R S A M long range surface to air missile रखी गई है, यानी कि हम बरैक मिसाइल्स की बात कर रहे हैं जो इंडिया और इसराइल का ज्वाइंट वेंचर है। ये आपका A S W R L basically ये anti submarine warfare rocket launchers हैं, अभी हम डिटेल में भी बात करेंगे इसके। ये आपका कम्युनिकेशन सेट हो गया, ये ई एस ए रडार है, तो ये बेसिकली डिटेक्ट भी कर सकता है जो आपका टारगेट है और उसको ट्रैक भी कर सकता है। अब देखिए इतनी सारी वेपनरी है और इलेक्ट्रॉनिक्स के थ्रू हम इसका इस्तेमाल कर रहे हैं, तो आजकल इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर का भी इस्तेमाल होता है, यानी कि आप किसी शिप के इलेक्ट्रॉनिक्स को डिसरप्ट कर दो कुछ सिग्नल्स के थ्रू, तो ऐसे में इस शिप के इस इलेक्ट्रॉनिक्स को सेव करने के लिए हम शक्ति इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सिस्टम यूज कर रहे हैं। यहां पर ये आपके मेराइन रडार हो गए, ये कम्युनिकेशन सेट हो गया, और देखिए यहां पर भी हमने 16 long range surface to air missile रखी है। ये आपका हेलीकॉप्टर वाला एरिया हो गया और यहां पर एक हैंगर भी होता है जहां पर आप हेलीकॉप्टर को बेसिकली सिक्योर कर सकते हैं। अब देखिए हिस्ट्री से शुरुआत करते हैं, बैकग्राउंड की बात करते हैं, फिर कंस्ट्रक्शन की बात करेंगे। 2009 में डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल ने परमिशन दी कि ठीक है, we need this project 15B और उसके तहत हमें 4 डेस्ट्रॉयर्स चाहिए और जो कोलकाता क्लास से अपग्रेडेड हों।
लेकिन ध्यान रखा गया कि देखिए कोलकाता क्लास से सिमिलर स्ट्रक्चर रखना है और दो चीजों में इंप्रूवमेंट करना है, एक तो वेपनरी में और एक सेंसर्स में। अब ऐसा क्यों किया गया? देखिए इससे हमने सेव कर लिया एक तो टाइम ऑफ प्रोडक्शन, क्योंकि ऑलरेडी अगर कोलकाता क्लास के लिए हमारी मैन्युफैक्चरिंग और जो असेंबलिंग लाइन है वो सेट है, तो जाहिर सी बात है ऐसे में हमें कम समय में हम प्रोड्यूस कर सकते हैं, राइट, बिल्ड कर सकते हैं और साथ में मनी भी हम सेव कर सकते हैं, राइट। और देखिए इसमें चार शिप्स हैं, ध्यान रखने का तरीका क्या है, ये ट्रिक याद रख लीजिएगा, वी आई एम एस, ठीक है। वी से है विशाखापट्टनम, आई से आपका इम्फाल, एम से है मोरमोगोआ और एस से है सूरत, ठीक है। याद रखने का एक और तरीका रख सकते हैं, जैसे डेस्ट्रॉयर हैं तो दुश्मन की धुलाई कर देंगे विम का इस्तेमाल करके, ठीक है। तो इस तरीके से कुछ याद रखिएगा, क्योंकि exam में जब स्टूडेंट प्रेशर में होता है ना, और यह होता है कि which of the following is not part of project 15B, तो ध्यान नहीं आता फिर स्टूडेंट को, ठीक है। वो यहाँ पर एक कोलकाता क्लास का कोई, अ, वहाँ यहाँ पर कोई शिप यहाँ पर यूज कर देगा, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना, ध्यान रखिएगा विम से धुलाई, ठीक है, विम से एस भी आ गया यहाँ पर सूरत। कंस्ट्रक्शन, अब देखिए लेंथ है इसकी 163 मीटर और क्रू 300 यानी कि 50 इसमें ऑफिसर्स और बाकी 250 सेलर्स, 30 नॉट्स इसकी स्पीड है। आर्मामेंट में एंटी सरफेस भी है, एंटी एयर भी है, एंटी सबमरीन भी है। अब कैसे कैसे उसके बारे में भी बताएंगे हम। साथ में एविएशन भी, अभी आपको बताया था हेलीकॉप्टर, राइट, और आपका डेकॉइज भी है। डेकॉय का मतलब होता है जब आपकी तरफ टॉर्पीडो आ रही है तो ऐसे में आप कैसे उससे बच सकते हैं, तो इसमें कवच का इस्तेमाल किया गया। कवच एक डेकॉय सिस्टम है। अच्छा, इसके अलावा और कौन सा डेकॉय सिस्टम फेमस आप जानते हैं, जरा कमेंट में बताइएगा। मरीच के बारे में सुना है क्या, जरा बताइए मरीच में और कवच में क्या डिफरेंस है। नाउ एंटी सरफेस वॉरफेयर, इसके लिए हमने ब्रह्मोस का इस्तेमाल किया है, क्रूज मिसाइल है, ब्रह्मोस पर अलग से मैंने वीडियो बनाई हुई है। ऑटो मिलारा मैंने आपको बताया था, ये six, seventy six M M की नेवल गन है, इटालियन। पहले हमारा प्लान था यूएसए वाली एम के फोर, ये one, uh, basically forty five, one twenty seven का इस्तेमाल करने का, बट, uh, इसको फिर हमने सोचा कि ये वाले कॉस्ट इफेक्टिव है और बेसिकली जो हमारी नीड है वो पूरा कर देगी। एंटी सरफेस वॉरफेयर में साथ में हम बैरक मिसाइल्स का इस्तेमाल कर रहे हैं। अभी आपको बताया था इंडिया और इसराइल का ज्वाइंट वेंचर है। ई आर इस वजह से यूज किया गया, एक्सटेंडेड रेंज है ई आर बेसिकली एक दूसरी बेसिकली इसका वर्जन भी है, ठीक है। जो ई आर है उसमें 150 किलोमीटर तक की मारक क्षमता होती है और इससे पहले वाली में कम होती है। साथ में एक और खास बात, इसमें battle management, command control, communication, intelligence system है। इसका मतलब क्या हुआ? आप कहेंगे सर बड़ी बड़ी बातें लग रही हैं, मतलब क्या है इसका? मतलब ये है कि जो destroyer है ये बेसिकली एक प्लान वे में जो अदर आपके नेवल शिप्स हैं उनके साथ कोऑर्डिनेट भी कर सकता है। जैसे मान लीजिए इसने कोई टारगेट को पहचान कर लिया, तो ऐसा नहीं है कि यही destroyer अब उसको अटैक करेगा, ठीक है। ये ऐसे कंट्रोल एंड कम्युनिकेशन बेसिकली इस तरीके से स्थापित हो जाएंगी बाकी डेस्ट्रॉयर्स में, जिससे कि ऐसा हो सकता है कि दूसरे मिशन को ले ले, यानी कि दूसरी साइड पे किस, किसी टारगेट को पिक कर ले और दूसरे वो वाला टारगेट एग्जैक्ट उसकी इंफॉर्मेशन दूसरे को कम्युनिकेट कर दे, वो दूसरा वाला जब destroyer उस पर अटैक कर देगा। तो ये कैपेसिटी है इसकी। साथ में इसमें 360 डिग्री डिफेंस कैपेसिटी है, यानी कि अगर आपको पीछे की साइड किसी भी दिशा में अटैक करना है तो ऐसा नहीं है कि you have to now change your direction, इसकी जरूरत नहीं है।
एंटी सबमरीन वॉरफेयर के लिए टॉर्पीडो का इस्तेमाल है और रॉकेट का, ध्यान रखिएगा टी आर, ठीक है। टॉर्पीडो जैसे कि आपको शो हो रही होगी, ठीक है, इसमें वरुणास्त्र नामक जो है टॉर्पीडोज का इस्तेमाल किया जा रहा है। साथ में ये जो आप देख रहे हैं ये बेसिकली रॉकेट लॉन्चर्स हैं जिसकी मैंने बात की थी, तो 1000 मीटर डेप्थ तक ये प्रोजेक्टाइल जाकर अटैक कर सकता है। एविएशन फैसिलिटीज में अब इसको देखकर इंस्पायर मत होइएगा, ये एयरक्राफ्ट कैरियर है, हम डेस्ट्रॉयर की बात कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर भी टू मीडियम साइज बेसिकली आप हेलीकॉप्टर्स रख सकते हैं, जैसे एच ए एल का ध्रुव और वेस्टलैंड सी किंग, ये एम के फोर्टी टू बी ये मॉडल है। साथ में रेललेस हेलीकॉप्टर ट्रेवर्सिंग सिस्टम, आप कहेंगे ये क्या है। अब जरा यहाँ पर देख रहे हैं आप, ये जो है ये आपको कुछ सिमिलर लग रहा है जैसे कि आप ट्रेन की पटरी देखते हैं, वो रेल ही तो है, ठीक है। तो एक तो तरीका ये होता है कि आप अगर सिक्योर करना चाह रहे हैं, मान लीजिए वेदर कंडीशंस आर टफ, तो एक तरीका आप इस रेल के थ्रू इसको हैंगर में ले आएंगे। हैंगर का मतलब होता है वो शेड जिसके अंदर हम हेलीकॉप्टर को खड़ा करते हैं, ठीक है। लेकिन जो रेल डिपेंडेंट है अब इससे भी अपग्रेडेड है, जिसको हम कहते हैं रेललेस ट्रेवर्सिंग सिस्टम, ठीक है। क्योंकि इसके लिए क्या होता है कि आपको इसी डायरेक्शन में ऐसे ही बिल्कुल लैंड करना पड़ेगा, तब जाके आपको सिक्योर करना पड़ेगा, लेकिन इसमें अपग्रेडेड है project 15B में। साथ में डेकॉइज के लिए कवच का इस्तेमाल किया गया है। डेकॉय का मतलब है जैसे आपकी तरफ मान लीजिए कोई फॉर एग्जांपल टॉर्पीडो आ रही है, तो यहाँ पर डेकॉइज लॉन्च हो जाएंगे, तो वो जो टॉर्पीडो आपकी तरफ आ रही है वो उन डेकॉइज को हिट कर देगी, नॉट यू, तो you will be saved. Sensors में रडार, सोनार और इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर का इस्तेमाल किया गया है। Difference between Kolkata class and destroyer, तो देखिए मोरओवर जो स्ट्रक्चर है वो तो सेम है, लेकिन फिर भी डिफरेंसेस हैं। जैसे कि मैंने कहा वेपन्स अपग्रेडेड हैं और सेंसर्स अपग्रेडेड हैं, तो आपको नहीं लगता जब वेपन्स अपग्रेडेड हैं तो अब जो वेपन्स की प्लेसमेंट है वो चेंज होगी, राइट। तो इस वजह से जो ब्रिज है इसका लेआउट चेंज हो गया, ठीक है। और दूसरा, क्योंकि स्टील्थ कैपेसिटी भी इसमें इंप्रूव हुई है, यानी कि आसानी से रडार्स इसको डिटेक्ट नहीं कर सकते, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, रडार क्रॉस सेक्शन जो ये सेक्शन है इसको चेंज करना पड़ता है, यानी कि इसकी शेप को ऐसा करना पड़ता है जिससे कि रडार इसको आसानी से डिटेक्ट ना कर पाए। उसको हम कहते हैं आरसीएस, रडार क्रॉस सेक्शन। क्लियर है बात? रिलेवेंस फॉर इंडिया, सबसे पहले तो देखिए हंटिंग कर सकता है सबमरीन की फार फ्रॉम इंडियाज कोस्ट, तो टैक्टिकल ऑपरेशंस में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरा, मेक इन इंडिया के लिए इंपॉर्टेंट है, करीब 75% इंडिजिनसली हमने इसको बनाया है, ठीक है। इसका मतलब है कि करीब करीब 75% जो इसके कंपोनेंट हैं वो हमने भारत से ही लिए हैं, और ऐसा नहीं कि केवल टोटल जो सरकारी कंपनियां उन्होंने ही कंपोनेंट्स को बनाया है, राइट, क्योंकि इसमें एमएसएमईज जो आपकी माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज हैं उनको भी इसमें अपॉर्चुनिटी मिली है प्रोड्यूस करने की और बिल्ड करने की और सेल करने की, तो यानी कि जॉब्स भी क्रिएट हुई हैं। साथ में जियो जियोपॉलिटिकल इंपॉर्टेंस है, क्योंकि हम जानते हैं कि हमारी लोकेशन ऐसी है कि आसपास हमारे जियोपॉलिटिकल कंटेस्टेशन है, तो ऐसे में हमें चाहिए ये हाई एंड डेस्ट्रॉयर्स। चाइना और पाकिस्तान आपको पता है हमारे लिए बेसिकली दिक्कतें खड़ी करते रहते हैं। मैरीटाइम बॉर्डर की बात करें तो देखिए यहाँ पर सर क्रीक लाइन का डिस्प्यूट है, और इसी वजह से जो विशाखापट्टनम जो डेस्ट्रॉयर है फर्स्ट वाला जो indian navy में इंडक्ट हुआ है, तो उसको एक्चुअली वेस्टर्न कमांड को दिया गया है जिसका हेडक्वार्टर मुंबई में है, तो यानी कि वेस्टर्न फ्रंट पर फोकस है।
अब देखिए चाइना यहाँ पर अगर अपने आप को फैला रहा है, जैसे सिल्क मैरीटाइम रूट भी आ रहा है, तो जाहिर सी बात है हमें अपनी पोजीशन को स्ट्रेंथन यहाँ पर करना पड़ेगा। तो we need these kind of destroyers. Exclusive economic zones को सिक्योर करने के लिए भी वी नीड these destroyers. तो ध्यान रखिएगा जब मेंस वाला क्वेश्चन आएगा ना, जब वो बेनिफिट्स की बात करेगा तो ये कीवर्ड्स ध्यान रखिएगा और आपका काम हो जाएगा। अब जरा ये क्वेश्चन देखिए, a multilateral anti submarine warfare exercise Sea Dragon 2020, Sea, Sea Dragon 22 is being held between 6 countries in the Pacific Ocean. Which of the following is not a participant in this exercise? तो इस तरीके से क्वेश्चन आ जाते हैं, वो देखना चाहते हैं कि करंट इवेंट पर आपकी शार्प नजर है कि नहीं। अब इसका आंसर मुझे कमेंट्स में बताइएगा। वैसे मैं टेलीग्राम में और इंस्टाग्राम पर भी इसको पोस्ट करूंगा आंसर को। अब जरा एक क्वेश्चन देखिए, highlight the achievements of India in indigenization, indigenization of defence sector. तो हाईलाइट द अचीवमेंट्स की बात कर रहा है, तो यानी कि अब केवल project 15B की बात नहीं करनी है, अब जो अदर अचीवमेंट्स हैं जो इससे पहले की वीडियोस में भी हमने बात की है, आपको उन अचीवमेंट्स की भी बात करनी है। और एक और ध्यान रखिएगा, आंसर फॉर्मेट में ऐसा नहीं है कि अगर उसने हाईलाइट बोल दिया तो बस, बस 1 2 3 आपने हाईलाइट शुरू कर दी, ठीक है। इंट्रोडक्शन में हमेशा ध्यान रखना होता है कि आप जो डिमांड है बता रहे हैं इवैल्यूएटर को, you have understood the demand, तो actually give a brief background, ठीक है, कि अगर हम इंडिजनाइजेशन कह रहे हैं तो इंडिजनाइजेशन में इंडिया अभी क्या कर रहा है, ठीक है, एक ब्रीफ यू नो कि इंपॉर्टेंस क्या और क्या भी हम कर रहे हैं, तो कुछ प्रोजेक्ट्स को मेंशन कर दिया, फिर उसके बाद अचीवमेंट्स को मेंशन किया जो ऑलरेडी हमने गैदर कर लिए हैं, ठीक है, और फिर साथ में जब कंक्लूजन की बात करें तो उसके फर्दर बेनिफिट्स पे बात करनी है और एक तरीके से फ्यूचरिस्टिक आइडिया रखना है कि अभी हमारी फ्यूचर की डायरेक्शन ये है। क्लियर है बात? फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए keep learning, keep growing.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।